Hello everyone, welcome back to my new blog. तो गाइज कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। तो गाइज आप भी अपने बालों को सिल्की, शाइनी एंड स्मूथ करना चाहते हैं। इन सर्दियों में बाल बहुत ज़्यादा रफ हो जाते हैं, तो उसके लिए मैं बना रही हूँ एक हेयर मास्क। जो भी इंग्रेडिएंट यहाँ पर आपको दिख रहे हैं उन्हीं से मैं तैयार कर रही हूँ। तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है, साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर करिए। तो आप भी इस तरीके से अपने बालों को सिल्की, शाइनी और स्मूथ कर सकते हैं घर पर नेचुरल तरीके से हेयर मास्क बना करके। तो इसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो गाइज़ इस हेयर मास्क को बनाने के लिए आपको टू बनाना चाहिए और एक बाउल के करीब दही अपने बालों के अकॉर्डिंग लेना है, फ्रेश एलोवेरा जेल और फ्लैक्स सीड्स जितने भी आपके पास अवेलेबल हैं। तो फ्लैक्स सीड्स को क्या करना है मैं बाद में बताऊंगी। तो सभी चीज़ें बनाना और दही और साथ ही एलोवेरा, ये बालों को इतनी अच्छी तरीके से कंडीशनिंग करते हैं, बाल बहुत कम झड़ते हैं। इसे लगाने से डैंड्रफ की समस्या कम हो जाती है। अगर दही थोड़ा सा खट्टा हो तो और भी अच्छा रहता है। तो एक स्मूथ सा पेस्ट इस तरीके से आपको बना लेना है। ये मैंने बना लिया है। इस तरीके से आपको निकाल लेना है इसको और अच्छे से बालों की जड़ों में और पूरी लेंथ पे लगाना है। अगर आपके बाल मुड़े मुड़े लग रहे हैं, बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, तो बालों का टूटना बहुत कम हो जाएगा, बाल उलझेंगे नहीं और बालों में टेंगल नहीं पड़ेंगे। अगर टेंगल नहीं होंगे तो आपके बाल कम टूटेंगे। तो नेचुरल तरीके से आप पार्लर में जाते हैं, बहुत खर्चा करते हैं और नेचुरल तरीके से घर पर इस तरीके से हेयर मास्क बनाते हैं तो आपके बाल बहुत ही सुंदर, स्मूथ, सिल्की हो जाते हैं। साथ ही बालों को कोई नुकसान नहीं होता। अगर हम पार्लर में कराते हैं तो कुछ दिनों के लिए तो हमारे बाल बहुत अच्छे लगते हैं, उसके बाद हमारे बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगते हैं। तो गाइस फ्लैक्स सीड को तैयार करने के लिए आपको इस पानी को गर्म कर लेना है। कुछ इस तरीके से आप पानी गर्म कर लेंगे और इसका थिक सा एक पेस्ट बन जाता है, तो इसको छान लेना है किसी भी छन्नी की मदद से या एक पतले से कॉटन में आप छान लीजिए। और छन्नी से ये अच्छे से छन नहीं रहा था तो मैं इसे कॉटन से इसे कॉटन से ही छानना पड़ेगा क्योंकि इसका पेस्ट थोड़ा सा थिक होता है, तो इसलिए आप कॉटन से छानेंगे तो बहुत अच्छी तरीके से छन जाता है और थिक सा पेस्ट होता है। और इसको गरम-गरम ही छानना पड़ता है ताकि अच्छे से ये छन सके, नहीं तो बाद में ये गाढ़ा हो जाता है तो छनता नहीं है। तो इस तरीके से आपको इसको उबालना है। तो देख सकते हैं मैं पूरा वीडियो आपको दिखा रही हूँ। पानी को गर्म कर लेना है और इसमें इसको इस तरीके से पकाना है। जब इसको ये ठीक सा नहीं बन जाता, एक जेल सा नहीं निकल जाता, तब तक आपको इसको उबालना है। तो इस तरीके से ये बालों को सिल्की शाइनी एंड स्मूथ बनाता है। हालांकि इसे गरम-गरम ही छानना पड़ता है। कुछ इस तरीके से जैसे मैं लगा रही हूँ, पूरे बालों में जड़ों से सिरों तक आपको इसको लगा लेना है। और मेरे बाल काफ़ी तो गाइज आपके भी बाल ऐसे ही सिल्की शाइनी एंड स्मूथ हो जाएंगे इस हेयर मास्क को लगाने से। तो आपको पूरे बालों में लगा लेना है, पूरी लेंथ पे लगा करके आपको इसको एक जूड़ा बना लेना है। जूड़ा अच्छे से बना करके आपको ऊपर की तरफ बांध लेना है। देखिए मैं लगाते लगाते मुंह कैसा बना रही हूँ। तो इस तरीके से आपको भी पूरे बालों की जड़ों में लगा लेना है। इससे डैंड्रफ भी रिमूव होगा और आपके बाल सिल्की शाइनी स्मूथ हो जाएंगे घर पर कुछ ही पैसों में। तो आपको इस तरीके से हेयर बन बना लेना है, जैसे मैंने बनाया है। पूरे बालों में लगाने के बाद इस तरीके से बना लेना है। इसको कम से कम आपको एक घंटा लगे रहने देना है। इससे आपके बाल काले होंगे, सिल्की होंगे, शाइनी होंगे, लॉन्ग होंगे। कोई भी केमिकल नहीं है, नेचुरल है। तो आप रिजल्ट देख सकते हैं आफ्टर हेयर वॉश। तो इस तरीके से आपके बाल भी सिल्की शाइनी स्मूथ हो जाएंगे और कोई भी टेंगल नहीं रहेगा। अगर टेंगल नहीं रहेंगे बालों में तो आपके बाल कम टूटेंगे, रफ नहीं लगते हैं, क्योंकि दही में ऑयली सा एक पदार्थ होता है जो बालों को बहुत सिल्की शाइनी करता है और बाल, बालों में मॉइस्चर रहता है, इस वजह से बाल कम टूटते हैं। तो कम से कम हफ्ते में एक बार इस हेयर पैक का आप इस्तेमाल करिए तो आपके बाल भी बहुत सुंदर हो जाएंगे, बहुत सिल्की शाइनी स्मूथ होंगे। I hope कि गाइस आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं।